Hello students, I am Mantasha Ruba. आज हम लोग ट्वेल्थ इंग्लिश मीडियम बायोलॉजी में अगला टॉपिक पढ़ेंगे। देखिए, हमने पिछले टॉपिक में आप लोगों को एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के चार मोड पढ़ाए थे। फिजन, फिजन के दोनों टाइप, बाइनरी और मल्टीपल फिजन। उसके बाद अगला टॉपिक हमने आप लोगों को पढ़ाया था बडिंग। फिर तीसरा आप लोगों का था जेम्यूल फॉर्मेशन, चौथा आप लोगों का था रीजनरेशन। अब उसी के आगे हम आप लोगों को अगला टॉपिक पढ़ाएंगे, पांचवा आप लोगों का है फ्रेगमेंटेशन। मतलब ये एक तरीके का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मोड है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी फ्रेगमेंटेशन से भी हो सकता है। इसमें भी सिंगल पेरेंट की ज़रूरत होती है। मोस्टली फ्रेगमेंटेशन जो होता है वो लोअर कैटेगरी के प्लांट्स में होता है, जैसे एल्गी। एल्गी जो फिलामेंटस एल्गी होती हैं उनकी बॉडी जो होती है वो फाइब्रस होती है, रेशेदार होती है। तो उनकी जो जब उनको रिप्रोडक्शन करना होता है तो वो फ्रैगमेंट उनके जो होते हैं फिलामेंटस वो क्या होते हैं, टूट जाते हैं और टूट के हर टूटा हुआ पार्ट जो होता है वो एक नई कॉलोनी को जन्म देता है। तो इस तरह का मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो होता है वो फ्रैगमेंटेशन कहलाता है। फ्रैगमेंटेशन मतलब होता है विखंडन, टूटना। तो ये मोस्टली आप लोगों को मिलेगा, देखिए उसमें एग्जांपल दिया गया है, ये मोस्टली आप लोग को यूलोथ्रिक, स्पाइरोगायरा इस तरह की एल्गी में मिलेगा, जिसकी बॉडी जो होती है वो फिलामेंटस होती है और, और उसके बाद जब उनको रिप्रोडक्शन करना होता है तो वो फिलामेंट छोटे-छोटे पार्ट में, फ्रैगमेंट्स में टूट जाते हैं और प्रत्येक जो फ्रैगमेंट होता है वो एक नई कॉलोनी को जन्म देता है। तो इस तरह का रिप्रोडक्शन जो होता है वो उसमें भी एक सिंगल पेरेंट की ही ज़रूरत पड़ती है। अब अगला मोड आप लोग रिप्रोडक्शन का देखिए, छठवां दिया गया है, ये एकदम लास्ट मोड है आप लोगों का रिप्रोडक्शन का, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, स्पोर्स। छठवां पॉइंट है आप लोगों का स्पोर्स। स्पोर्स मतलब होता है बीजाणु। इसमें क्या होता है कि एक तरीके का अलग सा बॉडी में एक अलग स्ट्रक्चर बनता है, सिर्फ रिप्रोडक्शन के टाइम पे बनता है। इसमें भी सिर्फ सिंगल पेरेंट की ज़रूरत होती है और ये भी मोस्टली लोअर कैटेगरी के प्लांट्स, एल्गी, फंजाई इस तरह के एनिमल्स या ऑर्गेनिज्म में होता है। इसमें होता ये है कि इसमें स्पोरेंजिया बनती है, एक अलग तरीके का, एक अलग तरीके का पार्ट बनता है प्लांट में। उसके बाद उसमें छोटे-छोटे स्पोर्स बनते हैं, फिर वो स्पोर्स पेरेंट बॉडी से अलग हो जाते हैं और प्रत्येक स्पोर्स जो होता है वो एक नई प्लांट बॉडी को जन्म देता है। अच्छा देखिए, इसकी मूवमेंट के बेस पर स्पोर्स को दो पार्ट में बांटा गया है, मोटाइल और नॉन मोटाइल। मोटाइल मतलब ऐसे स्पोर्स जो चल फिर सकते हैं, जिनमें फ्लैजला पाई जाएगी, उनको आप लोग मोटाइल स्पोर्स कहेंगे। और नॉन मोटाइल स्पोर्स मतलब जिनमें फ्लैजला नहीं पाई जाएगी। मोटाइल फोर्स को हम लोग जू स्पोर्स भी कह सकते हैं और non motile <coughs> non motile spores को, स्पोर्स को हम लोग एप्लानोस्पोर्स भी कह सकते हैं। ये दोनों स्पोर्स इनका दूसरा नाम है। अब देखिए, जो लोअर कैटेगरी के ऑर्गेनिज्म होते हैं वो कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं कि इनमें स्पोरेंजिया में स्पोर्स बनते हैं, उसके बाद ये पेरेंट बॉडी से अलग हो जाते हैं और अलग होने के बाद हर प्रत्येक स्पोर्स एक नई कॉलोनी को जन्म देता है। तो इस तरह का रिप्रोडक्शन जो होता है वो सिर्फ लोअर कैटेगरी के ऑर्गेनिज्म में ही होता है और ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मोड है। तो ये आप लोगों का यहाँ से जितने भी हमने मोड आप लोगों को पढ़ाए हैं, ये सारे मोड जो हैं, ये सारे मोड आप लोगों के एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मोड हैं। अब आप लोगों का ये टॉपिक यहाँ से कंप्लीट हो गया। अगले वीडियो में हम आप लोगों को एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच में डिफरेंस बताएंगे और उसके बाद फिर अगला आप लोग को वेजिटेटिव और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ाया जाएगा। Thank you.